तो बच्चों लीजिए, आज कक्षा बारहवीं के भौतिकी में हम vibhavmapi की सहायता से दो सेलों के विद्युत वाहक बल की तुलना करना देखेंगे। और इसमें आपका ये ए बी vibhavmapi का तार है और ये हमारा उसके ए सिरे से ये परिपथ जो प्राथमिक परिपथ और द्वितीयक परिपथ। प्राथमिक परिपथ में आपका संचायक सेल जुड़ा हुआ है, जिसके धन ध्रुव को या धन इलेक्ट्रोड को प्लस सिरे को ए से जोड़ दिए और माइनस सिरे को ये छोटा लकड़ी जो होता है ये सेल के या बैटरी की ऋण इलेक्ट्रोड को प्रदर्शित करता है या ऋण ध्रुव को प्रदर्शित करता है। यहाँ पर ऋण का सिरा है, उसको हम आर एच, ये धारा नियंत्रक होता है, से इसको जोड़ देते हैं और उससे आगे एक कुंजी लगा देते हैं यानी बटन। जब आप इसको क्लोज कर दोगे यानी बंद कर दोगे तो धारा बहेगी, जब ओपन कर दोगे, खोल दोगे तो धारा नहीं बहेगी। इसका हमारा द्वितीय कुंड परिपथ जो हम बनाते हैं, ये दो सेल लिए गए हैं जिनका विद्युत वाहक बल की हम तुलना करेंगे। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि इसके दोनों सेलों के जो है धन इलेक्ट्रोड यानी पॉजिटिव, इसके जो प्राथमिक कुंडली आपका परिपथ है उसके संचायक सेल का जहाँ से प्लस जुड़ा है तो इधर आप प्लस ही जोड़ोगे दोनों सेल का। अब यहाँ पर ये जो है एक युक्ति होता है, यानी टू वे स्विच, स्विच जिसको कहते हैं, यानी द्वि द्विमार्गी कुंजी। एक ऐसा बटन होता है कि आप इसको यहाँ से तार से जोड़ दिए तो ये पहला वाला सेल परिपथ में आ जाएगा, यहाँ से धारा सप्लाई शुरू हो जाएगा। और इसको खोल दिए और इसको जोड़ दिए तार से तो ये बटन इसका काम करता है। जब आप इधर को टच करवाओगे, टू वे स्विच आप शायद सभी लोग जानते होंगे कि जब इसको इधर से जोड़ोगे तो इधर से सप्लाई हो जाएगा, इधर से जोड़ोगे तो इधर सप्लाई हो जाएगा। और मान लीजिए आप दोनों तरफ तार को ऐसे ला करके जोड़ दिए तो ये दोनों सेल काम करना शुरू कर देंगे। तो हमें केवल एक एक का तुलना करना है, तो पहले इसको जोड़ेंगे फिर इसको जोड़ेंगे, या किसी एक को पहले जोड़ोगे उसके बाद दूसरे को जोड़ोगे। एक को निकाल देना है प्लग का, इनका कनेक्शन को हटा देना है। तो ये द्विमार्गी कुंजी है, यहाँ पर इसका के टू नामकरण दे दीजिए, पहले वाले का के वन रखे हैं। अब इससे आगे जो माइनस सिरा से देखो, ये दोनों के माइनस यहाँ पर जाकर के जुड़ रहे हैं और यहाँ पर से पॉइंट है जहाँ पर स्क्रू की सहायता से ये धारामापी का एक सिरा को यहाँ से वायर की सहायता से जोड़ दिए और दूसरा सिरा ये धारामापी का जाकी से जुड़ा होता है। तो जाकी ये पेन के जैसे ही, जैसे ये पेन दिख रहा है उसी तरह से ये धातु का यहाँ पर जुड़ा रहता है, इसमें कवर पेन के ही जैसे रहता है। और इसको ये जैसे इसका निब जो दिख रहा है वो ये तार से टच करेगा तो धारा यहाँ से जुड़ जाएगी परिपथ में, और हटा दोगे तो कट जाएगा। ये देखिए पेन का निब बाहर आ गया ऐसे, तो ये धारा कट हो जाएगा, क्योंकि ये पेन मान लो ये पेन ही है, जाकि पेन के ही आकार का होता है, छोटा सा इस तरह से मोटा। तो ये निब को यहाँ टच करोगे, क्योंकि ये इधर से जुड़ा हुआ है अंदर से, तो ये धारा यहाँ से प्रवाहित होना शुरू हो जाएगा। तो ये आपका तो व्यवस्था है कि ये जो डायग्राम यानी विद्युत परिपथ किस तरह से बनाते हैं। अब हम अपना सिद्धांत और सूत्र को देखेंगे। ये तो इसका वर्णन हो गया परिपथ का कि किस तरह से जोड़े, ये धारा नियंत्रक किस तरह से काम करता है। तो इसमें बच्चों ये क्या होता है, ये इस तरह से मोटे लग, तार जो है इसमें लपेटाए रहते हैं और उसको प्रायः हम इस तरह से समझाएं तो आपको बेहतर समझ आएगा। ये मान लो इस तरह से आपका ये है, ये सेम टू सेम है ऐसे। अब इधर से जो ये जुड़ा हुआ है ये तार, इधर से ये देखिए, इधर से ये टच करता है इसको ऐसे, ये इधर से जुड़ा हुआ है, इधर से टच हुआ। तो जब बच्चों यहाँ से इस सिरे पर टच करवाते हैं, ये मान लो इधर खिसका करके यहाँ पर रख दिए, ये इस तरह से रहता है जो दोनों सिरे को इस तरह से खिसका करके इधर ले आते हैं। तो ये यहाँ पर टच हुआ तो पूरा प्रतिरोध काम आता है, ये परिपथ में पूरा प्रतिरोध का काम आ गया। अब इसको यहाँ पर ले आया मैं, यहाँ पर टच करवा दिया, अब सोचिए इधर का तो काम नहीं आया, धारा को इधर से इधर जाना है तो इतना प्रतिरोध काम आया, यानी इस परिपथ में प्रतिरोध का मान क्या हो गया, कम हो गया। अब आगे यहाँ पर आ जाते हैं, ये मान लो यहीं पर टच करवा दिया मैं, तो इस परिपथ से तो प्रतिरोध हट ही गया, क्योंकि यहाँ से तार से आपका वायर से मान लो करंट आ रहा है तो ये यहाँ से डायरेक्ट इधर जोड़ दिए तो आपका धारा से ये प्रतिरोध का कोई मतलब नहीं रह जाता, ये इधर टच हो गया तो डायरेक्ट यहाँ से आ जाएगा। यानी आप धारा को नियंत्रित कर सकते हो, प्रतिरोध को जितना आप चाहे यहाँ पर रख करके खिसका करके उसका उपयोग कर सकते हैं और धारा को नियंत्रित कर सकते हो जो परिपथ में आपका प्रवाहित हो रहा है। तो ये तो आपका आर एच का कार्य आप समझ गए। अब हम देखते हैं इसके सिद्धांत और सूत्र के लिए। अब बच्चों हम यहाँ पर देखेंगे सिद्धांत और सूत्र। और सूत्र। तो हम यहाँ पर ये दो सेल हैं हमारे पास, इसको नाम दे दें ई वन और ये है ई टू। इनके दोनों का विद्युत वाहक बलों की तुलना करना है, विद्युत वाहक बलों की तुलना करना है, यानी किसका विद्युत वाहक बल ज़्यादा है या किसका कम है, इसको हमें पता करना है। तुलना करोगे, तुलना करोगे तो क्या करोगे, इसका अनुपात ये यानी E one upon E two, इसी से पता चलेगा हमको कि कौन कि, कितना तगड़ा है, किसका पावर ज़्यादा है। तो हम यहाँ पर देखते हैं कि जिन सेलों का विद्युत वाहक बल ज्ञात करना है, यानी ई वन और ई टू का हमको ज्ञात करना है, तो इनको जो है हम इसमें एक के बाद, यानी पहले एक को जोड़ेंगे उसके बाद दूसरे को जोड़ेंगे। चलिए इसके द्वारा हम देखते हैं, इसको मान लो हम ई वन को जोड़ लेते हैं, ये ई वन को जोड़ दिया। अब धारा ये खुला है, यहाँ से धारा ये इसका कोई धारा प्रवाहित नहीं होगा, इसका धारा प्रवाहित हो रहा है। अब ये जाकी की सहायता से मैं यहाँ पर टच किया तो धारा मापी में आपका विक्षेप दोनों तरफ बताता है, यानी कभी इधर और कभी इधर। तो हमको मान लो यहाँ पर हम टच करवाए यहाँ पर, तो धारा मापी में विक्षेप मान लीजिए आपका ये कॉन्स्ट्रेशन या मैग, मैग्नीन का जो तार है ये प्रतिरोध का तार होता है, प्रतिरोध, इसका प्रतिरोध होता है जो धारा को ये यहाँ से पहले तो इस के वन को हम ऑन कर दिए यानी इसको लगा दिए तो ये परिपथ पूरा हो जाएगा, जिसके कारण से इस सेल का जो है संचायक सेल का सी है, इसका नाम यहाँ पर कर देता हूँ। ये सी के कारण इसमें धारा प्रवाहित हो जाएगा इस तार में, और इसके कारण से ये चूँकि प्रतिरोध तार होता है जिसका विभव प्रवणता यानी इधर से धारा इधर जाते जाएगी तो इसका चूँकि ये सर्वत्र एक समान होती है, ये तार की जो है हमारा तार का अनुप्रस्थ परिच्छेद का क्षेत्रफल सर्वत्र यानी एक समान होता है, यानी समान मोटाई का तार होता है, जिसके कारण से विभव का पतन जो समान रूप से होता है, इधर प्रति सेंटीमीटर में जितना विभव कम होते जाएगा। इस सेल को परिपथ में जोड़ देने से ये यहाँ पर कुंजी को लगा दिए, चलिए यहाँ पर कुंजी को लगा दिए, तो यहाँ पर ए और बी के बीच में क्या होगा, विभव, विभव होगा भाई, विभव में अंतर होगा दोनों के बीच में। यहाँ डायरेक्ट प्लस ये से जुड़ा हुआ है तो ये पास में है तो यहाँ पर ज़्यादा विभव होगा, और यहाँ पर आते आते चूँकि ये प्रतिरोध तार है तो यहाँ पर आते आते कम हो जाएगा। अब हम यहाँ पर इसको भी जोड़ दिए हैं एक, एक बेट सेल को, जिसके कारण से धारा इधर से गया, और इसको अब यहाँ पर टच किए तो धारामापी में जो है हमारा विक्षेप मान लीजिए दाहिने तरफ आया, ये ऐसे दिखाया, इधर दिखाया। इसको अब हम कहीं दूर लेकर के यहाँ पर टच करवाए, ये चलिए यहाँ पर टच करवाए। अब यहाँ पर हम देखते हैं धारामापी में विक्षेप एक बार दाहिने तरफ आया, एक बार बाएं तरफ आया। अब उसमें विक्षेप का अंदाज़ा लगा लेते हैं कि इन दोनों के बीच में, क्योंकि एक जो है बाएं तरफ आ रहा है इस तरह से विक्षेप, और एक इधर हम टच करवाए तो दाएं तरफ आ रहा है, तो हम इनके बीच में कहीं इस तरह से आप टच करते करते जाओगे और एक बिंदु जहाँ पर ऐसा प्राप्त करोगे जिसमें ये इसका संकेतक जो होता है धारामापी का वो शून्य पर रहे, उस स्थिति में हम ये देखते हैं क्या होगा। मान लो ये हमारा जो है यहाँ पर इस बिंदु पर शून्य में, यानी इस धारामापी पर कोई विक्षेप नहीं बता रहा है, न इधर बता रहा है न इधर बता रहा है, यानी इसमें से होकर के कोई धारा नहीं बह रही है। और बच्चों हम ये जानते हैं कि ये परिपथ में है और धारा अब नहीं बह रही है, इसका मतलब कि इसका जो सेल का ई यानी विद्युत वाहक बल जितना है वो इसके विभवांतर के बराबर। धारा कब बहती है? जब दो बिंदुओं के विभव में अंतर होता है तब धारा बहती है। तो ये आप समझ लीजिए कि ये जो पहले सेल E1 का माइनस सिरा का जो विभव है उसका विभव इस बिंदु के विभव के बराबर हो गया है। ध्यान देंगे कि इस ऋण सिरे का जो विभव है उसका विभव इस बिंदु के विभव के बराबर हो गया है, तब तो धारा नहीं गया इधर से। अब मान लीजिए ये बराबर है तब धारा नहीं बहा, क्योंकि विभव में अंतर नहीं है और धारा को प्रवाहित होने के लिए विभव में अंतर होना जरूरी है। और ये धारा किधर से किधर बहती है? अधिक विभव वाले से कम विभव वाले बिंदु की ओर, यानी उच्च विभव से निम्न विभव की ओर प्रवाहित होती है। अब हम देख रहे हैं कि संतुलन बिंदु मिल गया है हमको, तो ये बिंदु का विभव और इसका ऋण प्लेट का जो विभव है, ऋण इलेक्ट्रोड का जो विभव है वो क्या होगा? बराबर होगा। अब ध्यान देते हैं इस प्लेट की तरफ, ये हमारा यहाँ पर प्लस जुड़ा हुआ है, इस सेल का धन इलेक्ट्रोड यहाँ पर जुड़ा हुआ है और इस संचायक सेल का भी इलेक्ट्रोड यहाँ पर जुड़ा हुआ है। अब ये दोनों का विभव यानी इस धन प्लेट का विभव यहाँ से जुड़ा हुआ है, तो यहाँ से भी धारा नहीं बह रही है, इसका मतलब ये का विभव और इस धन प्लेट का यानी इस सिरे का विभव, इस विद्युत वाहक बल के धन सिरे का विभव दोनों समान है, नहीं तो यहाँ से भी धारा बहती। तो आपको समझ आ गया है कि ये और ये जो बिंदु हमको मिला है, एक नाम दे देते हैं इसको एल वन दूरी पर, इस तार का जो लंबाई है एल वन हुआ मान लो, ये यहाँ पर एल वन पर हमको मिला, तो इसका जो विभवांतर होगा, क्योंकि ये सी यहाँ पर आकर के यहाँ से जुड़ा है और इस तार में इसका जो है इसका प्रभाव है, यानी ये यहाँ से यहाँ तक इसमें धारा प्रवाहित हो रही है। अब हम देखते हैं बच्चों, यहाँ पर हम देखते हैं कि धारा की दिशा एक बार इधर क्यों होती है और एक बार इधर क्यों होती है। तो धारा मापी में विक्षेप, जब धारा की प्रवाह की दिशा बदल जाती है तभी वो विपरीत और इंगित करता है। एक बार इधर किया तो मान लीजिए कि धारामापी से धारा इधर गया तो एक दिशा में बताएगा, और वो धारामापी में धारा इधर से इधर आएगा तो विपरीत दिशा में बताएगा। तो यहाँ पर मान लीजिए इधर दिखा रहा है, यानी यहाँ पर आप अनुमान लगाइए इधर से आते आते ये चूंकि प्रतिरोध तार है तो यहाँ पर आते आते इसका मान जो है संचायक सेल का यहाँ पर विभवांतर है, उसके कारण से यहाँ पर मान लीजिए कम हो गया, ज़्यादा प्रतिरोध है तो यहाँ तक आते आते कम हो जाएगा उसका क्षमता। तो ये यहाँ से इधर गया धारा, तो ये इधर बताया। अब यहाँ पर आ गए तो यहाँ पर ये पास में है तो उधर से इधर आया धारा, तो धारा की दिशा बदल रही है। आप समझ रहे हैं कि ये इधर से इधर बहा तो इधर बता रहा है लेफ्ट तक साइड में, और इधर से इधर गया तो राइट साइड में बताया, और यहाँ पर आया तो बिल्कुल जीरो पर बताया। तो यही इसका चित्र की आप व्याख्या इस तरह से कर सकते हैं। अब हम आ जाते हैं कि माना हमारा पहले सेल, पहले सेल का विद्युत वाहक बल हमारा E1 है, ये E1 लिए हैं, इसको जोड़े हैं अभी, और संतुलन का बिंदु हमारा L1 पर मिला तथा संतुलन बिंदु L1 पर मिला, L1 पर है। तो बच्चों vibhavmapi ka siddhant से क्या होगा, इसलिए E1 बराबर के एल वन, यहाँ पर के क्या है, ये विभव प्रवणता है, के बराबर विभव प्रवणता। अब हम इसको परिपथ से हटा देते हैं। कैसे हटाएंगे, इसको जो तार जोड़े हैं इसको निकाल दिए, ये खुला हो जाएगा। अब इसको जोड़ेंगे, जब इसको परिपथ में जोड़ेंगे तो इसको हम निकाल देंगे, इसको हम निकाल देते हैं। अब चूंकि मैं पेन से खींच दिया हूँ तो ये आप समझ लीजिए, इसको कट कर दे रहा हूँ। अब इसको जोड़ दिए हम, और उसी तरह से पुनः हम यहाँ पर एक बार इधर छुआए कहीं, पहले तो प्लस सिरे में इधर छुआए, देखेंगे कि विक्षेप किधर हो रहा है। उसके बाद इधर कुछ दूर आ जाते हैं, उसके विक्षेप के अनुसार से, यानी जितना धारा होगा उसके अनुपात में यहाँ पर विक्षेप होगा। ये जरूरी नहीं है कि इधर से पूरा डायरेक्ट इधर बता दिया और इधर से इधर पूरा बता दिया, ऐसे नहीं होता है। यहाँ पर से जितना धारा प्रवाहित होगा उसी के अनुपात में विक्षेप होता है। तो आप देख करके अनुमान लगा लोगे कि थोड़ा सा मान लो इधर हो रहा है और यहाँ पर लाए तो थोड़ा सा इधर हो रहा है, तो उसके बीच में कहीं पर आप इस तरह से टच करते करते आप इसको उस बिंदु को प्राप्त करोगे जहाँ पर इसका जो है विक्षेप बिल्कुल ना हो, जीरो पर हो।
और यहाँ पर हम मान लेते हैं, मान लो ई टू का, ई टू दूसरे सेल का विद्युत वाहक बल है, ये एल वन है, दूसरे सेल का विद्युत वाहक बल है। तब उसी तरह से अब हम जो दूसरा जगह पर लाए, इसका उसके क्षमता के अनुसार से इसका संतुलन मिलेगा। मान लो वो एल टू है और संतुलन बिंदु क्या है, एल टू है, एल टू है। तो क्या होगा, ये होगा E two equal to K L two. ये जो संतुलन हमको मिला है वो एल टू पर मिला है। अब बच्चों यहाँ पर हम समीकरण एक इसको दे दीजिए और इसको दे दीजिए समीकरण दो। एक को दो से भाग देने पर यहाँ पर हम देखते हैं समीकरण एक को समीकरण दो से भाग देने पर लेफ्ट लेफ्ट को एक साइड में लिख दीजिए, E one upon E two, ये विद्युत वाहक बल हैं दोनों के, विभव प्रवणता के एल वन और इसका विभव प्रवणता एल टू। अब दोनों में आया है, ये तुलना कर दिए तो कट गया, यानी हमारा बच गया ये विद्युत वाहक बलों का अनुपात हमारे इसके लंबाई के अनुपातों के बराबर होता है। यानी एल वन और एल टू के मान ज्ञात हो तो इनकी सहायता से इनका विद्युत वाहक बलों को ज्ञात किया जा सकता है। ये विद्युत वाहक बल है, कोई एक नहीं दिया है, ये दूसरे का दिया है, तो आप जो है इसके अनुपात के अनुसार से इसको आप आसानी से प्राप्त कर सकते हो, यानी इनको ज्ञात कर सकते हो। तो बच्चों ये था हमारा विभवमापी की सहायता से दो सेलों के विद्युत वाहक बल की तुलना करना।
और उसका ये प्रायोगिक है आपका, प्रायोगिक में आप करोगे तो इसको ध्यान देना कि किस तरह से विक्षेप हो रहा है और किस तरह से परिपथ को जोड़ा गया है। उस समय आप देखोगे तो आपको ये पूरा सब जो है स्पष्ट समझ आ जाएगा। तो प्रैक्टिकल के समय आप थोड़ा सा इसको अपने जो है माइंड में रखना। और यदि अच्छा लग रहा हो, चैनल से जुड़ जुड़ना हो तो मैं रेगुलर मैं वीडियो डाल रहा हूँ, तो आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको वीडियो अपलोड करते ही आपको पता चल जाए। शेयर भी कीजिए और लाइक भी कीजिए, कमेंट भी कीजिए ताकि हमारा उत्साहवर्धन हो। धन्यवाद।